दोस्तों, कहते हैं हर घड़ी हर वक्त आने से पहले कुछ आहट ज़रूर देता है। अगर वो आहट आपको आ गई है, वो इंट्यूशन आपको पता चला है, तो अलर्ट हो जाना चाहिए। उसी तरीके से डीएम या डीएफ का ब्रेकडाउन कब होता है, एक हारमोनियस रिलेशनशिप है, एक बेहतर रिलेशनशिप है, कुछ ऐसे साइन और सिम्टम, कुछ इंट्यूशंस जो आपको मिलते हैं जिससे सेपरेशन होने के संकेत मिलते हैं। आप कैसे अलर्ट हो सकते हैं, अपनी चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हैं, मैं इसमें रेमेडी भी बात करने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है life preparation के इस नए एपिसोड में। मैं हूं अंकित एस्ट्रो। दोस्तों, हारमोनियस रिलेशनशिप हम सभी चाहते हैं, एक बेहतर रिश्ता जो हमको ग्रोथ करे। आपका कोई भी रिलेशनशिप हो, ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप हो, सोलमेट कनेक्शन हो या कार्मिक कनेक्शन हो, हम उसको बेहतर कर सकते हैं। एक्चुअली डीएम या डीएफ का ब्रेकडाउन कैसे होता है, इसके विषय पे बहुत सारे कमेंट मेरे पे आए हैं, मैं इसी पे बात करने वाला हूँ। देखिए, इस सारा जो आप मेडिटेशन के फॉर्म में करते हैं, जैसे कि आप मेडिटेशन करने लगे, आपको पेन होने लगा, राइट, आपको दर्द हो रहा है। आप इसके साथ ही दोस्तों मैं पॉइंट वाइज बताऊंगा। सबसे पहले मैंने दर्द की बात कर रहा हूं, मैं पॉइंट वाइज बताऊंगा कि कौन-कौन से साइन और सिम्टम्स आपको एक्चुअली मिलेंगे तो सेपरेशन को दिखाते हैं, या आगे चल के वो एनर्जी आप में सेपरेशन करा सकती है, आप उसको कैसे हील करें। सिंपल सी वीडियो है और इसमें हम पॉइंट वाइज समझेंगे। एक एक चीज़ को अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को जनरली होती है। पहला है कि जैसे आप मेडिटेशन कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं, हेडेक होना, राइट। आप मंदिर के सामने गए, आपको खूब सारे आंसू आने लगे, आप रोने लगे, वो भाव नहीं है भगवान के प्रति, वो रीज़न है। क्योंकि जब भी आप सकारात्मक ऊर्जाओं को प्राप्त करते हैं, हमारे सात शरीर कौन-कौन से, हमारी फिजिकल बॉडी हो गई जिसे हम सब देख रहे हैं, जानते हैं, उसके बाद हमारा प्राण शरीर जो सैक्रल चक्र द्वारा निर्धारित होता है, आपका सूक्ष्म शरीर, आपकी भाव मनो शरीर, मनो शरीर कौन सा है, आपका हार्ट चक्र। अगर हार्ट चक्र के आसपास आपके भावनाएं अटकी हुई हैं, वो शरीर में ब्लॉकेजेस हैं, देन आपकी फीलिंग्स में अप डाउन होगा, आपको रोना आएगा। जहाँ से सकारात्मक ऊर्जा आपको रिसीव होगी, यूनिवर्स आपको पॉजिटिविटी देगा। इसीलिए अवेकनिंग में लोगों को रोना आता है, लोगों के ब्रेकडाउन हो जाता पूरी तरीके से लाइफ में अप डाउन के। जितनी ज़्यादा कार्मिक एनर्जी इकट्ठी होगी उतना ज़्यादा ब्रेकडाउन होगा, ठीक है। और बहुत सारे लोगों को ब्रेकडाउन नहीं होता, लोगों को अच्छा लगता है अवेकनिंग के समय। लोगों, कुछ लोगों को बहुत पेन शुरू हो जाता है, क्योंकि इकट्ठा करके आपने जितना रखा होगा वो सब खाली होना शुरू हो जाता है, इसीलिए ये ब्रेकडाउन होता है। अगर ज़रा सा भी, अब मैं रीज़न बताता हूँ, पहला लक्षण होता है कि अगर ज़रा सा भी दर्द आपके बॉडी पे रिमेनिंग है, चाहे मून का फेस बदल रहा है ना, उसमें भी अगर आप किसी भी लेवल पर हों, राइट, आपका रिलेशन एकदम हारमोनियस हो, ये मैटर नहीं करता है। आपको कहीं ना कहीं से वो प्रॉब्लम अगर है तो इसका मतलब वो एनर्जी अभी विद्यमान है, अभी बनी हुई है। वो जब भी मान लीजिए वो फेज़ आएगा, अंतर्दशा ग्रहों की आएंगी, वो पर्टिकुलर ऊर्जा का टाइम पीरियड आएगा, वो ट्रिगर हो जाएगा। वो जैसे ही ट्रिगर होगा आपके बीच सेपरेशन घटित हो जाएगा। यहाँ पे डीएम या डीएफ का एक का ब्रेकडाउन होगा, रियलाइजेशन होगा, सेल्फ रियलाइजेशन होगा, और फिर आप एक दूसरे को भगा देंगे, राइट, सेपरेट हो जाएंगे। और फिर सेपरेट तो इस जर्नी में नहीं हुआ जाता, because आप अलग भी हो जाते हैं, कुछ दिनों में फिर से बात होने लगती है, फिर अलग हो जाते हैं, फिर बात होने लगती है। आपने डिसाइड जिस दिन किया कि आपको नहीं आप बात करनी है तो उस दिन ज़रूर बात हो जाएगी। एक्चुअली यूनिवर्स आपको मिलाना तो चाहता है, बट यूनिवर्स आपको ये भी चाहता है कि आप अपने आप को राइज कर लें, हील कर लें। आपकी स्पिरिट गाइड यही बताते हैं। दूसरा साइन है, मैंने बताया दर्द जब तक बाकी है तब तक संभावना है। दूसरा साइन है कि आपका ऑरा वाइब्रेशन लो है, राइट। आपके आसपास ऐसे लोग, आप जिस घर में रहते हैं, जिस एटमॉस्फेयर में, जिस, जिस वास्तु में रहते हैं, वहाँ कहीं ना कहीं लोअर फ्रीक्वेंसीज के लोग या इम्पैक्ट होता है। आप कुछ ऐसा काम ज़रूर करते हैं, कुछ ऐसी चीज़ों को खाते हैं, फूड कैसा लेते हैं, ये आपका जो लाइफस्टाइल है अगर उस तरह से प्रॉपर नहीं हुआ है और आपके बीच स्पिरिचुअल टॉक शुरू नहीं हुई है, तो ये दूसरा साइन है कि सेपरेशन कभी भी आ सकता है, ये ब्रेकडाउन हो सकती है। और मैं तीसरा साइन जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिए, वो है डीएम या डीएफ के बीच एनर्जी का कैसा फ्लो है, राइट। कई बार सिर्फ आप लोगों की वजह से ही सेपरेशन या प्रॉब्लम क्रिएट होती हो, और इन सब की रेमेडी की मैं बात करूंगा। ये रेमेडी थर्ड पॉइंट से ही निकलता है। डीएम है, राइट। अगर डीएफ यहाँ पे सबसे पहले बात करूंगा, डीएफ के अंदर खासकर फेमिनिन एनर्जी अगर बढ़ी हुई है, फेमिनिन क्वालिटी, ठीक है, डिवाइन फेमिनिन क्वालिटी अगर बढ़ी हुई है, तो क्या हम कि सबके अंदर शिव शक्ति है, प्रकृति और पुरुष है, क्योंकि हम दो तत्वों से ही बने हुए हैं ना, मेल फीमेल दो ही तत्वों से बने हुए हैं, तो हमारे अंदर दोनों ही ऊर्जा है। अगर फेमिनिन क्वालिटी बहुत बढ़ी हुई है तो आपके साथ क्या होगा कि वो पैम्परिंग करना शुरू हो जाएंगी, बहुत केयर, ओवर केयर करना, ओवर हीलिंग करना, अपनी एनर्जी सारी दूसरों को दे देना, अपने डीएम को दे देना, सेंड कर देना मेडिटेशन में। एक्चुअली ये स्टेज आती है जब नहीं क्वालिटी आप में बढ़ जाती है, और फिर इसका रिजल्ट क्या होता है, मस्कुलिन बहुत डोमिनेंस हो जाते हैं, अपनी बात मनवाते हैं और सारी चीज़ें वो असंतुलित की तरफ बढ़ जाती हैं, क्योंकि वो आप में फेमिनिन और मैस्कुलिन एनर्जी यहाँ पे बैलेंस नहीं है। और यही केस आपके डीएम में भी लागू होता है। अगर डीएम के अंदर मस्कुलिन क्वालिटी बहुत बढ़ गई है तभी भी वो फेमिनिन को बहुत ज़्यादा केयर करना शुरू कर देते हैं, हर एक छोटी छोटी चीज़ों में मदद करना। एक दिन ऐसा भी आता है वो बिल्कुल आपका सपोर्ट नहीं कर रहे, पहले छोटी छोटी बात को लेकर आपसे पूछते थे, आपकी केयर दिखाते थे, फिर एक समय ऐसा आया, क्योंकि वो फेज़ ये दिखाते हैं जो ओवर केयर कोई दिखा रहा होता है, कोई मेल जो है ओवर केयर दिखा रहा होता है, बहुत ज़्यादा पैम्पर कर रहा होता है, तो बहुत फेमिनिन जो है डीएम को ये करते हुए देख के डीएफ को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है। लेकिन यही जो फेज़ है इसका ये दर्शाता है कि उनके अंदर मस्कुलिन क्वालिटी बड़ी है। और जब ये बड़ी होगी तो एक फ़ेज़ ऐसा आएगा जब आपकी दशाएं ट्रिगर होंगी, जब आपका फेज़ ट्रिगर होगा तब सेपरेशन का फेज़ आएगा। उस केस में यूनिवर्स आपको हील करने का कहेगा, डिवाइन आपको हील करने के लिए कहेंगे, आपको फिर अलग-अलग ही मेडिटेशन करना होगा, तब आपकी हीलिंग की स्पीड भी बहुत स्लो होगी। लेकिन जब आप साथ में होते हैं तो हील होते हैं। अब हम आ जाते हैं रेमेडी पे। देखिए तीन पॉइंट्स मैंने बताए जो अगर ये हैं, पहली बात है डिवाइन मस्कुलिन एंड फेमिनिन में, डीएम या डीएफ में मस्कुलिन फेमिनिन जी अनबैलेंस हो, दर्द हो आपको ज़रा सा भी कहीं भी, ये फेज़ अच्छा नहीं है, राइट। और आपको इस तरह के साइन सिम्टम्स भी मिल रहे हैं सारे, तो आप समझ लीजिए ये प्रॉब्लम की बात है। अब हम बात करते हैं कि कौन सी वो रेमेडीज़ हैं, ठीक है। आप जानिए कि मेरा दर्द किस चक्र में हो रहा है, सबसे पहले तो ये मेरे कौन से शरीर में दर्द हो रहा है। आत्म शरीर आपका गर्दन पे होता है, बहुत सारे लोगों को हार्ट एरिया के बाद यहाँ पे खराश आने लगती है, यहाँ पे दर्द होने लगता है। ये आपके डीएफ में भी प्रॉब्लम हो गई या डीएम में प्रॉब्लम होगा, तभी भी आपको ये उनकी एनर्जी फील होगी और अपनी एनर्जी भी फील होगी। आज्ञा चक्र में जब प्रॉब्लम ज़्यादा होती है आपको हेडेक होता है, सर दर्द होता है, तो उसको प्रॉपरली एक चक्र को एक समय पे हील करिए, सारे चक्र को ना करिए, क्योंकि हम सिद्धि प्राप्त नहीं कर रहे हैं, हम अपनी कुंडली को अवेकनिंग कर, नहीं कर रहे, क्योंकि कुंडली अवेकनिंग से अगर आप बैलेंस नहीं तो कुंडली अवेकन सिर्फ आपको और ज़्यादा अनबैलेंस कर देगा, राइट। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आप एक एक चक्र को पहले हील करिए, जहाँ ज़्यादा दर्द हो, जहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम हो। तो ये होपफुली आप सारी मेरी वो वीडियो देखिए हीलिंग की कौन कौन सी है, क्या प्रॉब्लम होने पे कौन से चक्र में प्रॉब्लम होगी। सेवन चक्रा वाले हीलिंग वाले प्लेलिस्ट में मैंने वो डाली हुई है, आप चाहे तो उससे अपने आप को हील कर सकते हैं। होपफुली दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद आई हो अपने दोस्त के साथ तो जरूर शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तो अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए। नमस्कार दोस्तों।